बीते दिनों संसद में पर्सनल data protection bill काफी चर्चा में रहा है। Drishti IAS के इनफोकस प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि और आज हम चर्चा करने वाले हैं पर्सनल data protection bill को लेकर, जो खास खबर चर्चा में थी कि आखिर यह वित्त विधेयक है या धन विधेयक। आज हम जानेंगे कि वित्त विधेयक किन्हें कहते हैं, धन विधेयक क्या कहलाते हैं और वित्त विधेयक और धन विधेयक में क्या अंतर है। अंत में एक प्रश्न पर चर्चा करेंगे। आइए आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा विषय है धन विधेयक बनाम वित्त विधेयक, क्या है इसमें अंतर। सबसे पहले देखेंगे कि आज के आज के सेशन में हम किन खास बिंदु पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले खबर देखेंगे, खबर के बाद देखेंगे कि यह खबर सुर्खियों में क्यों आ गई है। इसके बाद जानेंगे वित्त विधेयक के संदर्भ में कि वित्त विधेयक क्या होते हैं। इसके बाद जानेंगे धन विधेयक के बारे में कि धन विधेयक क्या होते हैं और फिर समझेंगे वित्त विधेयक और धन विधेयक में अंतर को, कि इनमें मुख्यतः अंतर क्या है। अंत में एक प्रश्न होगा जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। आपको यह जवाब भी कमेंट सेक्शन में देना है कि यह पूरा विषय सामान्य अध्ययन के किस प्रश्न पत्र से संबंधित है या किस खंड के अंतर्गत आया, शामिल किया जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं हमारी खबर को। खबर द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित की गई थी। खबर थी money bill versus financial bill, what are the differences, what the court has ruled. तो आज हम जानेंगे सबसे पहले जरूरी क्या है यह जानना पॉलिटी के लिहाज से, राजव्यवस्था के लिहाज से, कि आखिर मनी बिल्स क्या हैं और फाइनेंशियल बिल्स क्या हैं। यानी हम जानेंगे कि वित्त विधेयक क्या होते हैं और धन विधेयक क्या होते हैं, इनमें मूलतः अंतर किन चीजों का है, किन बातों का है। सबसे पहले खबर सुर्खियों में क्यों आ गई है, यानी इसके चर्चा में बने रहने के पीछे क्या कारण है। दरअसल अभी हाल ही में संसद में एक बिल को लेकर काफी चर्चा में रहा है यह मामला। यह बिल था डिजिटल पर्सनल data protection विधेयक, जो कि पिछले कई वर्षों से चर्चा में रहा है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि अब हम डिजिटल वर्ल्ड में रह रहे हैं। ऐसे में हमारी प्राइवेसी को लेकर, हमारे डेटा को लेकर लगातार मुद्दे सुर्खियों में बने रहते हैं। इसी लिहाज से digital personal data protection bill भी काफी चर्चा में रहा है। आज जानेंगे कि आखिर यह विधेयक सामान्य विधेयक है या धन विधेयक। तो इसे लेकर जब यह मामला सुर्खियों में रहा तो इसे बताया गया कि यह एक सामान्य विधेयक है, यह धन विधेयक नहीं है। इसके अलावा यह विधेयक संविधान के अनुच्छेद 117 के तहत पेश किया जा रहा है, जो वित्त विधेयकों के लिए विशेष प्रावधानों से संबंधित है। माना जा सकता है कि इसे धन विधेयक की कैटेगरी में नहीं लिया जा रहा है। चलिए बढ़ते हैं और जानते हैं कि आखिर वित्त विधेयक क्या होते हैं, जिनके लिए मामला चर्चा में था। वित्त विधेयक के बारे में यदि हम समझें।
तो सामान्य अर्थों में कह सकते हैं कि कोई भी विधेयक जो राजस्व यानी रेवेन्यू या व्यय से संबंधित है, एक वित्तीय विधेयक कहलाता है। हम सभी जानते हैं कि यदि हम धन की चर्चा करते हैं या किसी भी प्रकार की मनी की चर्चा करते हैं तो माना जाता है कि वह मनी या धन है या वित्त है। इसलिए कहा कहा जाता है कि किसी भी प्रकार के वह विधेयक जो किसी भी प्रकार के राजस्व या व्यय से संबंधित हो तो उसे वित्तीय विधेयक कहा जाता है सामान्य अर्थों में। धन विधेयक भी विशिष्ट प्रकार का वित्त विधेयक कहलाता है। धन विधेयक की बात करें तो इसकी चर्चा की जाती है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में। इस बात को ध्यान रखेगा, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में। आगे जाने तो जो केवल अनुच्छेद 110 एक ए से जी में निर्दिष्ट मामलों से संबंधित है। ये मामले क्या हैं, इनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। संविधान का अनुच्छेद 117 वित्तीय विधेयकों से संबंधित विशेष प्रावधानों से जुड़ा हुआ है या इससे संबंधित है। वित्तीय विधेयकों के बारे में चर्चा करें या बात करें तो भारतीय संविधान में वित्तीय विधेयकों के लिए अनुच्छेद है अनुच्छेद 117 और वित्तीय विधेयकों की इसमें दो श्रेणियां बताई गई हैं। पहली श्रेणी बताई गई है 117 एक के तहत और दूसरी श्रेणी बताई गई है अनुच्छेद 117 दो के तहत, तीन के तहत। यानी यहाँ पर मुख्यतः हम चर्चा करेंगे अनुच्छेद 117 एक के बारे में और दूसरी बार हम चर्चा करेंगे जो कि दूसरा वित्तीय विधेयक है अनुच्छेद 117 तीन, इसे ध्यान रखेगा। आइए जानते हैं सबसे पहले अनुच्छेद 117 एक यानी वित्तीय विधेयक की पहली श्रेणी। यदि हम इसके बारे में चर्चा करें तो एक विधेयक जो अनुच्छेद 110 एक एक के खंड ए से एफ में निर्दिष्ट किसी भी मामले के लिए प्रावधान करता है तो यह विशेष प्रकार की जो श्रेणी है यह वित्त विधेयक की पहली श्रेणी कहलाती है। ठीक है, इसे आप ध्यान रखिएगा। और इसकी खास बात क्या है कि राष्ट्रपति की सिफारिश पर इसे पेश किया जा सकता है और स्थानांतरित किया जा सकता है। यदि कहें कि इसके अलावा इसमें और कौन सी चीजें शामिल हैं तो यह राज्यसभा में पेश नहीं होता, इस बात को ध्यान रखेगा। कैटेगरी कौन सी है? अनुच्छेद 117 एक के तहत अनुच्छेद 110 वन ए से लेकर एफ, ठीक है, इसे ध्यान रखेगा। दूसरी श्रेणी के बारे में यदि चर्चा करें कि दूसरी श्रेणी कौन सी है तो दूसरी श्रेणी है अनुच्छेद 117 तीन के तहत, जिसमें कौन-कौन से चीजें शामिल है। इसमें शामिल है ऐसे विधेयक सामान्य विधेयकों की तरह ही होते हैं। यदि हम बात करें कि अनुच्छेद 117 एक के तहत कौन से विधेयक आते हैं तो इनके उदाहरण के रूप में धन विधेयक और अन्य वित्तीय विधेयक हैं जो पूरी तरह से लोकसभा में ओरिजिनेट होते हैं। इस तरीके की कैटेगरी में शामिल जो वित्तीय विधेयक होते हैं वे अनुच्छेद 117 एक के अंतर्गत आते हैं। बात करें 117 तीन के अंतर्गत वाली श्रेणी के संबंध में तो इस प्रकार के वित्तीय विधेयक और एक सामान्य विधेयक के बीच अंतर यह है कि यदि पूर्व अधिनियमित किया जाता है तो इसमें भारत की संचित निधि से व्यय शामिल होगा। और स्पष्ट रूप से जानना हो तो ध्यान रखेगा।
कि इसे किसी भी सदन द्वारा पारित नहीं किया जा सकता है जब तक कि राष्ट्रपति ने इस पर विचार करने की सिफारिश नहीं की हो। यानी जब राष्ट्रपति इस पर विचार करने की सिफारिश करता है तभी इसे किसी भी सदन से फिर पारित किया जा सकता है। ये इसकी खास बात है, ठीक है। यदि इनसे जुड़ी अन्य तथ्यों के बारे में चर्चा करें तो ध्यान रखिएगा कि अन्य सभी मामलों में ऐसे वित्तीय विधेयक सामान्य विधेयक की तरह ही होते हैं। इन्हें राज्यसभा में पेश किया जा सकता है, इसके द्वारा संशोधित किया जा सकता है या संयुक्त बैठक में दोनों सदनों द्वारा विचार विमर्श के अधीन किया जा सकता है। ये भी दूसरे यानी हमने बात की अनुच्छेद 117(3 के अंतर्गत आने वाले विधेयकों के संदर्भ में या वित्तीय विधेयकों के संदर्भ में। धन विधेयक एक वित्तीय विधेयक है जिसे अध्यक्ष द्वारा प्रमाणित किया जाता है, यानी लोकसभा का अध्यक्ष ही बता सकता है कि कोई जो वित्तीय विधेयक है वह धन विधेयक है या नहीं। ठीक, ये तो हमने जाना वित्तीय विधेयक के बारे में। अब आइए जानते हैं धन विधेयक के बारे में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में किसी विधेयक के धन विधेयक होने की निम्नलिखित शर्तें बताई गई हैं। कौन-कौन सी शर्तें हैं? शर्तें हैं, पहली शर्त है करारोपण करके उन्मूलन, परिवर्तन और विनियमन संबंधी प्रावधान। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर चर्चा की जा रही है किसके बारे में? कर के बारे में। यदि कोई वित्त विधेयक करारोपण से संबंधित है, कर के उन्मूलन से संबंधित है, कर के परिवर्तन या विनियमन से संबंधित है, तो यह धन विधेयक कहलाएगा। इसके अलावा सरकार द्वारा ऋण लेने से संबंधित यदि कोई विनियमन है तो भी यह धन विधेयक कहलाएगा। भारत की संचित निधि आकस्मिक निधि से धन निकालना या जमा करने से संबंधित कोई विधेयक है तो यह धन विधेयक कहलाएगा। बात करें संचित निधि के संदर्भ में तो भारत के बड़े-बड़े राजस्व से संबंधित यह निधि है और इसके बारे में अनुच्छेद 266 में चर्चा की गई है। कहा जा सकता है कि अनुच्छेद 266 एक। यदि आकस्मिक निधि के बारे में चर्चा करें तो इसका उल्लेख भारतीय संविधान के अनुच्छेद 267 में किया गया है। ठीक है, तो भारत की संचित निधि से धन का विनियोग से संबंधित कोई विधेयक है तो वह धन विधेयक कहलाएगा। भारत की संचित निधि या लोक लेखा में से कोई धन प्राप्त करना चाहे, इससे जुड़ा कोई विधेयक है तो यह धन विधेयक कहलाएगा। इसके अलावा अनुच्छेद 117 के अनुसार धन विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश से केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है तो यह विधेयक कहलाएगा। कौन सा विधेयक? धन विधेयक। ठीक है, अमूमन सामान्य तौर पर आप कह सकते हैं कि एक धन विधेयक वित्तीय विधेयक होता है। ठीक है, अब यदि हम बात करें धन विधेयक के अलावा कि वित्त विधेयक और धन विधेयक में अंतर क्या है, तो आइए इसे भी जानते हैं। जब धन विधेयक की बात आती है तो लोकसभा को राज्यसभा की सिफारिशों को अस्वीकार करने का अधिकार होता है। धन विधेयक के बारे में चर्चा चल रही है, यानी धन विधेयक से संबंधित लोकसभा द्वारा जो बिल आगे बढ़ता है उसे राज्यसभा के पास भेजा जाता है चौदह दिन के लिए। राज्यसभा जो सिफारिशें करती है, यदि लोकसभा मानना चाहे तो उसे मान सकती है और यदि नहीं मानती है तो भी उसे पारित कर दिया जाता है उसी आधार पर जैसे पहली बार में लोकसभा के द्वारा फिर राज्यसभा में भेजा गया था। ठीक है, जहां एक साधारण विधेयक किसी भी सदन में पेश किया जा सकता है, वहीं धन विधेयक केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है। याद रखिएगा।
राष्ट्रपति की सिफारिशों के अलावा कोई भी लोकसभा में धन विधेयक पेश या स्थानांतरित नहीं कर सकता है, ये अंतर है इसमें। इसके अलावा किसी भी कर में कटौती या उन्मूलन से संबंधित संशोधनों को राष्ट्रपति की सिफारिश की आवश्यकता से छूट प्रदान किया गया है। ये है किसके बारे में हमने जाना धन विधेयक और वित्तीय विधेयक के अंतर के संबंध में। अब आइए जानते हैं आज के सेशन पर आधारित हमारा प्रश्न। प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है, कोई भी विधेयक जो राजस्व या व्यय से संबंधित है एक वित्तीय विधेयक कहलाता है। दूसरा, संविधान का अनुच्छेद 117 वित्तीय विधेयकों से संबंधित विशेष प्रावधानों से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है और है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो आप इस प्रश्न का सही जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दें। मिलते हैं हमारे अगले विषय के साथ, तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।